एक्सजी का जो हमारे पास potential difference है वह हमें आपर पुट करते हैं एक्सजी का वह हम calculate कर चुके हैं जो के 6V के equal है XY अभी हमने calculate की यह इसकी value है 3.6 3.6V और YZ हमने calculate करने है YZ इसको both sides आप subtract कर सकते हैं potential difference across YZ is equal to इसको both sides subtract कर ले 6-3.6 इससे का जाएगा Calculator हम use कर सकते हैं इससे जाएगा 6-3.6 6-3.6 यह जाएगा 2.4 यह इस resistor के across जो हमारे पास potential difference है वह कितना जाएगा 2.4V अब देखें 2.4V यह हमारे पास इस resistor के across जो third resistor है जो unknown है इसके across हमने potential drop find किया अब इसकी value हम calculate कर सकते हैं जो कि current भी हमें non है इसमें जो कि 0.6 है और potential drop भी आगया तो इसमें से हम current calculate कर सकते हैं उसी फर्मूले को use करके ohms law को v is equal to ir अब यहां पर हमारे पास जो potential difference है वो है yz के across i है यहां पर i2 और r हमने calculate करना है यहां जाएगा r is equal to v yz divided by i2 v yz यहांई yz के across potential difference है वो है 2.4 जो अभी हम calculate कर चुके हैं divided by i2 जो कि 0.6 है इसको आप कर ले 2.4 divided by 0.6 2.4 divided by 0.6 इससे आजाएगा 4 यहां पर इसकी जो हमारे पास resistance होगी इस resistor की वो है 4 omega यहां पर आपने देखा कि जो potential drops यहां इनकी प्रॉपटी है वो यह है कि potential drops parallel में equal होते हैं यानि जिस पात पर भी current flow करेगा वो same potential difference उसको मिलेगा चुनकि बैटरी हर एक पात को equal potential difference प्रवाइट करती है जो difference होगा वो resistors और electric current का यहां पर आ रहा है आ रहा है